Hi everyone, welcome back to learning trivia. This is Ravina Vashisht and आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड या फिर jvvnl का stenographer का एग्जाम दिया था, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि stenographer की जो Expected cut off है वो क्या रहने वाली है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को 2018 में जो एग्ज़ाम हुआ था उसकी एक्चुअल cut off बता देती हूँ, जिससे हमें Expected cut off का आइडिया लग जाए। तो सबसे पहले अगर हम बात करें 2018 की cut off की, तो आप सभी को पता है कि 2018 में जो cut off थी वो हर एक निगम की अलग अलग cut off गई थी। यानी कि जैसे राजस्थान विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड है उसकी जो cut off थी वो अगर हम बात करें अनरिजर्व्ड या फिर जनरल कैटेगरी की वो गई थी 101 मार्क्स, और फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए जो cut off थी वो थी 90.5 मार्क्स। इसके अलावा अगर हम बात करें बीसी या फिर एमबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए, उनकी जो cut off थी वो थी 87 मार्क्स और फीमेल कैटेगरी के लिए थी 69.5 मार्क्स। इसके अलावा एससी कैटेगरी के लिए जो cut off थी वो थी 61.25 मार्क्स और फीमेल कैटेगरी एससी कैटेगरी में जो थी उनकी थी 47.25 मार्क्स। इसके अलावा एससी कैटेगरी की जो फाइनल cut off थी वो थी 3.75 मार्क्स और फीमेल कैटेगरी की जो cut off थी वो थी 60.5 मार्क्स। टीएसपी कैटेगरी की जो cut off थी वो थी 68 मार्क्स। और अगर हम बात करें दूसरे निगम की, जिसमें आप देख सकते हैं jvvnl की जो cut off है वो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 96.5 मार्क्स गई थी मेल कैंडिडेट्स के लिए, और फीमेल के लिए जो cut off थी वो थी 94.75 मार्क्स। बीसी या एमबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए 88 और फीमेल कैटेगरी के लिए 87 मार्क्स cut off थी। एससी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए 65.5 मार्क्स थी, दोनों ही कैंडिडेट्स के लिए, चाहे मेल हो या फिर फीमेल। और एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए 76.5 मार्क्स cut off गई थी। और अगर हम बात करें जोधपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड की, तो यहाँ पर जनरल कैटेगरी मेल की cut off 95.25 मार्क्स गई थी और फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए 76 मार्क्स थी। बीसी और एमबीसी कैटेगरी के लिए 85.5 और फीमेल्स के लिए 71.75 मार्क्स cut off थी। एससी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए 64.5 मार्क्स cut off थी और एसटी कैटेगरी के लिए 52.5 मार्क्स cut off रही थी। तो इस हिसाब से अगर हम इस बार की यानी कि 2021 की Expected cut off की बात करें तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं जनरल कैटेगरी की जो cut off है वो 110 से 118 के बीच में कहीं रह सकती है। ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए जो cut off है वो 95 से 105 मार्क्स के बीच हो सकती है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए 90 से 100 मार्क्स जो रहेंगे वो सेफ जोन होगा और एससी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए जो cut off है वो 85 से 95 मार्क्स के बीच कहीं रह सकती है। एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए 80 से 90 मार्क्स भी सेफ जोन में रहेगा। मैं आप लोगों को बता दूं कि cut off जो है वो इससे कम ही जाएगी, इससे ज़्यादा बिल्कुल जाने के चांसेस नहीं है। तो अगर आप इतने मार्क्स के बीच में फॉल कर रहे हैं तो आप एक सेफ जोन में हैं और इससे ज़्यादा cut off जाने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि आप सभी को पता है कि इस बार जो cut off है वो सभी निगम की एक साथ जाने वाली है और पिछली बार सबकी अलग अलग cut off गई थी, बट इस बार ऐसा नहीं होने वाला है और पेपर का लेवल जो था वो भी इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था, उस हिसाब से ये cut off maximum cut off है, इससे ज़्यादा cut off नहीं जाएगी। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दे। Thank you so much for watching the video.